स्वागत ही दोस्तों आप सभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI MIX 3 5G या फिर इसी भी Redmi phone पे network जो आपका काम नहीं कर रहा है network का जो आपका problem आता है उसे आप कैसे solve कर सकते इस वीडियो में मैं आपक आपको बताऊंगा दोस्तों हो सकता है कि आपका network जो है show नहीं कर रहा हो या फिर आपका internet काम नहीं कर रहा है data show नहीं कर रहा है 4G network काम नहीं कर रहा है 3G network काम नहीं कर रहा है या फिर आपका जो आपका network है वो बिल्कुल show ही नहीं कर रहा है तो यह सारे problem network का problem का आप कैसे solve कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना और यह आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन आप चेक आउट कर सकते हैं चलिए बि सेटिंग डिया जाता है ठीक है यहां पिर आप दिख सकते हूं ने टreक सेटिंग रीषैट को ने जमें जाने से पहले में हम बैक आते हैं और यहां पर सब्सक्राइन मोबाइल अपको इ Але असके बाद में जो इसवाद यहां पर आपको नेट वाथ कर नहीं मिल रहा है अप नेटवर्क का प्रॉब्लम आ रहा है उस इनको आप सेलेक कर लिजेगा और यहां पे दोस्तों आपको प्रिफर्ड नेटवर्क टाइप पे जाना है अभी आपको ध्यान रखना है कि यह दिया आपका मुबाइल वोल्टी है ल्टी है वोल्टी सपोर्ट करता है तो आपको प मुबाइल वोल्टी है तब यहां पे जो है आपने फ्रीज़र्ञ सलेक किया है तो वोल्टी को आप ओन कर सकती हो ओफ रख सकती हो ठीक है चेक करने के लिए उसके बाद में दोस्तों यहां पे मुबाइल नेटवर्क पे यह हम चले जाते हैं तो आपको अटोमेटिक होगा Wi-Fi, Mobile Data, आपका यहां पर Bluetooth और यह SIM सारा आपका reset हो जाएगा, ठीक है, अभी क्या होता है कि कभी-कभी हमारा network वगेरा में हम जो छेटखानी कर लेते settings वगेरा में या फिर गलती से settings वगेरा जो छेटखानी हो जाता है, इसी वज़े पर आपको अपना password है तो भर देना है, उसके बाद में next पर क्लिक करना है, अभी दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो कि reset all network settings you can turn to this action, तो आपको यहां पर simply ok click करना है, ठीक है, जैसे आप ok click करेंगे आपका network जो है, वो completely reset हो जाएगा, तो यह करने के बाद में दोस्तों आप अपना mobile के एक बाद स्विच ओफ करके switch on कर लिजएगा, restart कर लिजएगा, उसके बाद में आपका जितना भी network का problem है, वो solve हो जाएगा, ठीक है, एक इसके बाद जित भी आपका problem solve नहीं होता है, तो कभी-कभी motherboard में, या फिर sim slot में, हमारे imbult motherboard में problem होने के बाद जिससे भी होता है, ठीक है, तो यह था problem का solution, उमीद करता हूँ, वीडियो पसंद आएगा, thanks for watching.